सभी का हमारे चैनल में स्वागत है और आप जिस स्टॉक के बारे में बात करेंगे उसका नाम H D F C asset management company limited. बारह अप्रैल 2019 बारह एक बज के अट्ठाईस मिनट है और आज फ्राइडे है। पंद्रह सौ अट्ठावन रुपये पे ट्रेड कर रहा है बी एस सी पे। फिफ्टी टू वीक लो बनाया था इसने ग्यारह सौ रुपये, हाई था उन्नीस सौ सत्तर रुपये का। और अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपको नए वीडियो की सूचना मिलती रहे। और ये देखिए हम H D F C A M C, H D F C asset management company के चार्ट पे हैं। जो इसकी लिस्टिंग हुई है मार्केट में, सेंसेक्स में, तो यहाँ पे मुझे अगस्त अठारह में हुई और यहाँ ओपन हुआ और हाई इसने बनाया था उन्नीस सौ उनहत्तर का। फिर इसके बाद लोगों ने लगता है कि जिन्होंने I P O में पैसे लगा रखे थे उन्होंने प्रॉफिट बुक कर लिया और बारह सौ अड़तालीस तक डाउन गया, फिर नीचे जाता ही गया जाता ही गया, खरीद लोगों ने सेल करना शुरू कर दिया। अब यहाँ पे पंद्रह सौ अट्ठावन रुपये पे ट्रेड कर रहा है। एनीवेज पढ़ते हैं आगे की ओर। और ये फिफ्टी परसेंट कह रहे हैं बाई, फोर्टी सिक्स परसेंट कह रहे हैं सेल, फोर परसेंट लोग कह रहे हैं कि होल्ड it. Market cap है तैंतीस हज़ार छप्पन करोड़ का, ई पी एस है thirty nine point three six का, पी देखिए थर्टी नाइन पॉइंट फाइव वन की है और प्राइस टू बुक है फिफ्टीन पॉइंट थ्री जीरो की, डिविडेंड पेइंग स्टॉक है, book value one zero one, okay. Hmm industry P है फोर्टी फाइव पॉइंट एट फाइव की और डिलीवरेबल फिफ्टी सिक्स पॉइंट फोर टू की, फेस वैल्यू है फाइव की। और अभी एक डेढ़ साल पहले ही लिस्ट हुआ है तो एक साल। टोटल डेट कर्जा ज़ीरो है। और देखिए आप लोग सोच रहे होंगे कि अगर लिस्ट हुई है हाल ही में तो इसमें एक साल के ये रिजल्ट्स क्यों दिखा रहा है। कंपनी बहुत दिनों से काम कर रही है लेकिन लिस्टिंग उसकी अभी हुई है एक साल पहले के आसपास। तो मार्च अठारह में जहाँ नेट सेल्स थी इसकी चार सौ इकहत्तर करोड़ की, जून अठारह में चार सौ इकहत्तर ठीक है, और सितंबर अठारह क्वार्टर में चार सौ अस्सी करोड़ बढ़ा था यहाँ पे, और दिसंबर अठारह में देखिए फिर यहाँ से चार सौ सत्तर करोड़। <clears throat> तो मुझे लगता है कि इस क्वार्टर में डाउन साइड है और ऐसा क्यों है, इतनी बड़ी कंपनी है तो नेट सेल्स तो ज़बरदस्त होनी चाहिए, ग्रोथ होनी चाहिए। नेट प्रॉफिट में भी देख लेते हैं, एक सौ बयासी करोड़ की जो नेट प्रॉफिट थी ये मार्च अठारह में, वहीं जून अठारह में हो गई दो सौ पाँच की, और सितंबर में भी दो सौ पाँच के बराबरी का मामला, और दिसंबर अठारह में दो सौ तैंतालीस करोड़ की। चलिए यहाँ पे बढ़ा थे। और शेयर होल्डिंग पैटर्न भी देख लेते हैं। प्रमोटर्स के पास ज़बरदस्त eighty two point seven seven percent की होल्डिंग है, कि बहुत बढ़िया है, और नो म्यूचुअल फंड्स होल्डिंग।
मेरे एक सब्सक्राइबर दोस्त ने पूछा था कि sir H D F C M C के बारे में बताइए, उसमें इंटरेस्टेड है लेने में। तो इंडस्ट्री फाइनेंस एन बी एफ सी जो भी बैंक है, H D F C bank से जो ग्रुप कंपनीज़ है, उनका क्या होता है कि जो फंड हैं सारे म्यूचुअल फंड्स वगैरह के, ये सब मैनेज करने के लिए उन्होंने ये उनकी ये कंपनी है H D F C asset management company. कहाँ पैसे कहाँ क्या लगाने हैं, सब धरना लेना उठना बैठना ये सब इस कंपनी के ज़िम्मे है। किस म्यूचुअल फंड्स में कैसे क्या डालना वाला। अभी रिसेंटली सेबी ने भी एक रूल और गाइडलाइंस म्यूचुअल फंड्स वालों के लिए लागू कर दिया है। पहले क्या होता था कि आ, कई mutual funds company large cap की अगर फंड कंपनी है तो वो माइक्रो कैप में भी ट्रेड कर लेती थी, पैसे लगाती थी और बना लेती थी, तो डाइवर्सिफाई करके। लेकिन अभी जिस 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 प्रकार से वो मान लीजिए लार्ज कैप है तो लार्ज कैप कंपनीज से ही वो पैसे बना सकती है, माइक्रो कैप है, मिड कैप है, स्मॉल कैप है, तो उन्हीं से पर्टिकुलरली उन्हीं स्टॉक्स में पैसे लगा के वो अपने इन्वेस्टर्स को कमवाएंगे। तो इस वजह से थोड़ा सा म्यूचुअल फंड्स पे काफ़ी दबाव है, प्रेशर है, और भी कुछ एक्सपेंसेस वगैरह में भी मार पड़ी है इन पे, तो थोड़ा सा झटका लगा है ऐसी कंपनियों को, लेकिन फिर भी कोई बात नहीं। H D F C house है, नाइनटीन नाइन्टी नाइन से देखिए काम कर रही है, करीब 2000 है ना, सन 2000 से। और लेटेस्ट अभी जो इसने डिविडेंड दिया बारह रुपये पर शेयर के हिसाब से छः मार्च अभी दिया है रिसेंटली पिछले मंथ 2019 को, और अपनी इंडस्ट्री में नाइन्थ नंबर पे है ये कंपनी। देखिए यहाँ पे म्यूचुअल फंड्स की बारह स्कीम्स में पैसे लगा रहे हैं, एफ I S के ninety seven three point nine percent की होल्डिंग है। और जो प्रमोटर्स विद हाईएस्ट होल्डिंग है खुद H D F C housing development finance corporation limited, जो इन सब की बड़ी बड़ी बैंक, मतलब बड़ी बैंक नहीं, जो इनका अम्ब्रेला है, जो ग्रुप है सबसे बड़ा, वो इंडिविजुअल इन्वेस्टर्स हैं nine point three two percent के आसपास। तो फ्रेंड्स अगर मेरा आप पॉइंट ऑफ व्यू जाना चाहेंगे इस कंपनी में कि आगे का भविष्य कैसा रहेगा, तो मैं फिर फ्रैंकली अपना पॉइंट ऑफ व्यू, अपना मत यही कहूँगा कि अभी फ़िलहाल इसमें मुझे, क्योंकि अभी सेल्स में और इतने ज़बरदस्त प्रॉफिट में और ऐसा कुछ इसमें चमत्कार मुझे दिखा नहीं, क्योंकि कंपनी तो बहुत दिन से काम कर रही है और लिस्ट होते ही अभी अपने हाई से बहुत काफ़ी लो पे ही है, 1900 हाई पे गई थी। तो इससे भी अच्छे अच्छे अभी मार्केट में स्टॉक्स है, अगर आपको लेना ही है तो मैंने अभी एक वीडियो बनाया था H D F C standard life insurance, तो इंश्योरेंस का जो बूम आने वाला है तो आप उस पर डायरेक्ट निवेश भी कर सकते हैं। वो तो अभी कम प्राइस का, कम प्रीमियम का भी स्टॉक है, और ये तो अभी बहुत ही ज़्यादा खुदरा ग्राहकों के लिए थोड़ी तकलीफ भरी बात हो जाती है कि पंद्रह सौ छप्पन रुपये का अगर स्टॉक सॉरी ख़रीदना पड़े तो कुछ ही चंद शेयर्स ही ले पाएंगे आप। तो HDFC bank ले लीजिए, वो भी बहुत अच्छी है, उसका भी मैंने एक वीडियो बनाया हुआ है। बैंक ही धीरे धीरे इतने कमवा के आपको देती है, इतने अच्छे रिटर्न है उसके long term point of view से। और HDFC की जो खुद की एक हाउसिंग डेवलपमेंट है वो भी स्टॉक काफ़ी अच्छा है। तो HDFC में, HDFC asset management company में अभी थोड़ा सा मैं, मेरा जो पॉइंट ऑफ व्यू है, मैं अभी नहीं चाहूँगा कि आप लोग ख़रीदें। और मैं किसी कंपनी के अगेंस्ट नहीं बोल रहा या मैं किसी स्टॉक के अगेंस्ट नहीं बोल रहा या जिन्होंने लिया हुआ उसके भी अगेंस्ट नहीं बोल रहा। मैंने इसके वॉल्यूम्स देखे, इसकी डिलीवरी देखी और जो ट्रेड हो रही है तो वो सारी चीज़ें देखने के बाद मुझे ऐसा लगा कि इसमें अभी फ़िलहाल इन दिनों जो मार्केट चल रहा है और जो इसका पास्ट परफॉर्मेंस रहा तो बहुत ज़बरदस्त मुझे नहीं दिखा, तो मैं इसमें मशवरा नहीं दूंगा, है ना। फिर भी आप अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र ज़रूर मशवरा कर लें कि लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। एक डिस्क्लेमर है मेरी तरफ से और मैंने अपना मत बता दिया है आपको। Thanks for watching this video friends.